PM आवास योजना में घर बन रहा था, खुदाई में इतना खजाना मिला कि पुलिस लगानी पड़ी। उत्तर प्रदेश के जालौन में एक किसान के निर्माणाधीन मकान की खुदाई में सिक्के निकले हैं, वो भी चांदी के सिक्के। एक या दो नहीं, लगभग ढाई सौ चांदी के सिक्के खुदाई में निकले। ये सिक्के लगभग डेढ़ सौ साल पुराने बताए जा रहे हैं। सिक्कों के अलावा चांदी के कड़े भी मिले हैं। चांदी के सिक्के और कड़ों को पुलिस ने अपने कब्जे में ले लिया है। जिस जगह से खुदाई में चांदी के सिक्के निकले हैं, वहां पर पुलिस बल को तैनात कर दिया गया है। आज तक के अलीम सिद्दीकी की रिपोर्ट के मुताबिक चांदी के इतने पुराने सिक्के जालौन कोतवाली क्षेत्र के व्यासपुरा गांव से मिले हैं। गांव के किसान कमलेश कुशवाहा प्रधानमंत्री आवास योजना की मदद राशि से मकान बनवा रहे थे। शुक्रवार दस मार्च को मकान की नींव खोदते वक्त अचानक मजदूरों को चांदी के सिक्के मिले। ये खबर पूरे इलाके में फैल गई। गांव वालों ने इसकी सूचना पुलिस और प्रशासन के अधिकारियों को दी। सूचना मिलते ही जालौन कोतवाली पुलिस ने बन रहे घर को अपने कब्जे में ले लिया। फॉरेंसिक टीम के साथ पुरातत्व विभाग को इसकी जानकारी दी गई। दस मार्च की देर रात तक प्रशासन की ओर से खुदाई कराई गई। इस दौरान मौके से ढाई सौ चांदी के सिक्के और चांदी के चार कड़े बरामद होने की खबर है। जानकारी के मुताबिक बरामद किए गए चांदी के सिक्के साल अठारह सौ इकसठ में इस्तेमाल किए जाते थे। इस मामले में उरई के उप जिलाधिकारी राजेश सिंह ने बताया कि उन्हें खुदाई के दौरान सिक्के मिलने की सूचना मिली थी। वह पुलिस की टीम के साथ मौके पर पहुंचे। वहां पर एक किसान का मकान बन रहा था। एसडीएम के मुताबिक मकान बनाने का काम रोककर पुलिस और राजस्व टीम की ओर से वहां खुदाई कराई गई। खुदाई में अभी तक ढाई सौ से अधिक चांदी के सिक्के मिल चुके हैं। सुरक्षा की दृष्टि से उस जगह पर पुलिस बल तैनात कर दिया गया है। साथ ही सिक्कों को जब्त करते हुए कोतवाली पहुंचा दिया गया है।